शेयर बाजार का हाल भी आपको बता दें, आज मंथली एक्सपायरी के दिन बाजार ने नया रिकॉर्ड बनाया, साथ ही लगातार ग्यारहवें दिन पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है। इंट्राडे में Sensex ने बयासी हजार दो सौ पिचासी का रिकॉर्ड स्तर छुआ और कारोबार के अंत में Sensex तीन सौ उनचास अंक चढ़कर बयासी हजार एक सौ पैंतीस के स्तर पर बंद हुआ। Nifty सेंचुरी लगाते हुए पच्चीस हजार एक सौ बावन के स्तर पर बंद हुआ। बैंक Nifty नौ अंकों की मामूली बढ़त के साथ इक्यावन हजार एक सौ तिरपन के स्तर पर बंद हुआ। बाजार में इस बढ़त के बड़े कारण समझते हैं हमारे सहयोगी आशीष चतुर्वेदी से।
में आज ऑल टाइम हाई लगता हुआ नजर आया। ओवरऑल अगर आप देखें तो ग्लोबल साइड से संकेत भी ठीक ठाक थे और डोमेस्टिकली भी अगर आप देखें तो सब कुछ सही था। इसी के चलते Nifty Nifty बैंक Sensex यहाँ पर इंडेक्स लेवल पर तो एक्शन था, लेकिन आज की खास बात है कि एडवांस डिक्लाइन के लिहाज से अगर आप देखें या फिर स्मॉल कैप और मिड कैप्स को देखें तो यहाँ पर आज इतना कंपेरेटिवली पार्टिसिपेशन आपको देखने को नहीं मिला। Nifty के गेनर्स की बात करें तो टाटा मोटर्स है, बजाज फिनसर्व, बीपीसीएल और ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज यहाँ पर आपको खरीदारी देखने को मिली। और गिरने वाले स्टॉक्स में एमएनएम, ग्रासिम इंडस्ट्रीज, डॉक्टर रेड्डीज और जेएसडब्ल्यू स्टील यहाँ पर आपको कट देखने को मिला। आ, बात करें खबरों वाले स्टॉक्स की तो पेटीएम अगर आप देखें तो गवर्नमेंट से अप्रूवल मिलने के बाद यहाँ पर तेजी रही। सोनाटा सॉफ्टवेयर बड़ा ब्रेकआउट आया केईसी इंटरनेशनल ऑर्डर विंस के चलते और Procter and Gamble hygiene health care यानी पीजीएचएच इसके नतीजों के बाद एक्शन यहाँ पर देखने को मिला। वेल्सपन लिविन ब्लॉक डील के बाद यहाँ पर थोड़ा सा कट रहा। सीडीएसएल में गिरावट देखने को मिली। टाटा एलेक्सा पिछले दो दिनों में काफी बड़ा रनअप आ गया था, तो आज ग्रेजुअल एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली और ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर भी क्लोजिंग जो है लाल निशान में हुई है। लेकिन जैसे अंबर एंटरप्राइज है, प्रेस्टीज एस्टेट्स है, जीएसपीएल है, कुछ ऐसे चुनिंदा स्टॉक है जहां पर आपको बड़े मूव नजर आए। स्टॉक्स में आज कंपेरेटिवली लेस एक्शन था, लेकिन Nifty और Sensex all time high touch कर लिया।